अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो मेरे अंदर बहुत एनर्जी है, स्टैमिना भी बहुत अच्छा है और स्ट्रेंथ भी बहुत ज़्यादा है। कोई ऐसी स्पोर्ट्स नहीं जो मैंने खेली ना हो, cricket, football, badminton, table tennis, और पिछले 11 साल से मैं मार्शल आर्ट की ट्रेनिंग भी कर रहा हूँ। आज से एक साल पहले मेरी कमर में शदीद किस्म की दर्द निकल आई। ये नहीं पता लग सका कि वो किस वजह से निकली थी। हो सकता है मेरे जिम में ज़्यादा वेट उठाने की वजह से निकल आई है, या आ, मेरा पैर कहीं स्लिप हुआ, या मैंने कोई वजनी चीज़ उठाई। बहरहाल वो दर्द निकल आई, लेकिन थी बड़ी शदीद। मैं असल में उस दर्द को बहुत ईजी ले रहा था। मैं जिम जाने से पहले ना थोड़ी सी वॉक करता था तेज़ तेज़, ताकि मेरी बॉडी वार्म अप हो जाए। और जब आपको पता है कि जब बॉडी वार्म अप होती है तो दर्द कहता दर्द इतनी महसूस नहीं होती इंसान को। तो मैं पूरी फुल बॉडी वॉक करके वार्म अप करके जिम चला जाता था और खूब जान लगा के ना मैं जिम करता था। और मुझे असल में ये नहीं पता लग रहा था कि वो डे बाय डे वो दर्द बढ़ती जा रही है रेस्ट ना देने की वजह से। तो मैं जब भी अगली सुबह उठता था ना, वो दर्द बड़ी होती थी। तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि दर्द एक तो निकली कैसे है और इतनी बढ़ क्यों रही है। तो एक दिन ऐसा है कि मुझसे हिला भी नहीं जा रहा था। तो डॉक्टर ने मुझे बोला कि एक पूरा दिन आपको बेड पे लेटना पड़ेगा, बेड रेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी कमर को थोड़ा सा रेस्ट चाहिए। तो मैं बड़ा हैरान हुआ, मजबूरी थी। आ, मैंने कहा एक दिन नहीं, मैं दो दिन लेट जाता हूं ताकि कमर को फुल रेस्ट मिल जाए, ताकि आगे मैं आराम से जिम कर सकूं, वॉक कर सकूं, अपने सारे काम कर सकूं। तो मैं दो दिन के लिए बेड पे लेट गया। उन दो दिनों में मुझे एक चीज रियलाइज हुई जो कि आज बताने का मकसद है कि ये सेहत कितनी बड़ी नेमत है। हमें ये सेहतमंद होकर इसका एहसास नहीं होता। मैंने ऐसे लोगों के बारे में बचपन में सुना था और बड़े होकर देखा भी है कि जिनको अल्लाह ने पैसा तो बहुत दिया है, लेकिन वो अपने बेड से हिल नहीं सकते बीमारी की वजह से, या कोई उनको ख़ास किस्म की कोई बीमारी होती है, कोई उनकी Back Pain, बैक बोन जो होती है वो फुली डैमेज होती है, या उनको अपनी जवानी में कोई ऐसी बीमारी लग जाती है जिसकी वजह से वो जवानी में ही बेड पे लेट जाते हैं। आपको पता है कि ऐसे लोगों की एक ही ख्वाहिश होती है जो बीमारी की वजह से बेड पे पड़े होते हैं कि या अल्लाह तो हमें गरीब ही पैदा कर देता, लेकिन सेहतमंद तो पैदा करता ना। हम अपनी मर्जी से कहीं जा सकते, कहीं आ सकते, हम चल सकते, हम फिर सकते, हम भाग सकते, हम कुछ भी कर सकते, हम गरीब ही सही लेकिन सेहतमंद तो होते। कभी आप ऐसे लोगों के पास बैठें तो सही, वो आपको बताएंगे कि सेहत कितनी बड़ी नेमत है। इसलिए अपनी ज़िंदगी में सेहतमंद रहने के लिए एक्सरसाइज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और अपनी खुराक पे कंट्रोल करें। ऐसा ना हो कि आपके ऊपर भी वो वक्त आए आपकी लापरवाही की वजह से कि आप भी अपने आने वाली नस्लों को ये बता रहे हो कि बेटा सेहत बहुत बड़ी नेमत है और आप बीमारी की वजह से बेड पे लेटे हो। तो इससे पहले आपके ऊपर बीमारी अटैक करे, आप बीमारी पे अटैक कर दो। और बीमारी पे अटैक करने का एक ही तरीका है, एक्सरसाइज को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। दोबारा से वही शेर बोलूंगा, वक्त की वक्त पर कदर करें, क्योंकि वक्त के पास भी इतना वक्त नहीं कि दोबारा आपको वक्त दे सके। वाह। और अगर आप ये देखना चाहते हैं कि वॉक बेहतर है या JOGGING बेहतर है तो इस वीडियो क्लिक करें। और अगर आप ये देखना चाहते हैं कि ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर हम डाइट के हवाले से क्या करें कि जिससे हमारा वजन नीचे की तरफ जाए, तो इस वीडियो क्लिक करें। यार इतने अच्छे मैसेज के बाद ना चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, खाली देखा ना करें। अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।